शाज़पुर के काला पीपल में नई गाइडलाइन के बाद हेर सेलून संचालकों ने आवशक दिशा निर्देशों का पालन करते हुए हेर सेलून खुल गए हैं सेलून में आने वाले ग्राहकों को पहले सेनिटाइज किया जा रहा है वहीं संचालक द्वारा मास्क सहर अन्य जरूरी चीजों के साथ काम किया जा रहा है ग्राहक के जाने के बाद सीट और ओजारों को भी सेनिटाइज किया जा रहा है काला पीपल के प्रिंस पालर के संचालक महिंद्र सेन ने बताया कि दुकान पर आने वाले ग्राह को पहले सेनिटाइस किया जा रहा है तथा बाल कटवाने वाले हर व्यक्ति का नाम पता मुबाइल नंबर सहित रजिस्टर में एंट्री की जा रही है साथ ही मुबाइल पर संपर करने के बाद फिजीकल डिस्चिंसिंग के साथ ग्राह को बुलाया जा रहा है इसके बाद हर कस्टुमर को सुझा दी जा रही है कि मतलब उनको जा पर पिठाय नहीं जा रहा है और उनके मुबाइल से ही कांटेक्ट करते उनको बिलाया जा रहा है प्रिजीकल डिस्टेंस का किस दुका स्पाद गया है कि अधाय बाद सब्सक्राइब करने किसी को अंदर रहा है इसे बात हम सब के नंबर इस अगेरा सब पर प्रिए प्रिए कि हम घ्राग को बता हमाद है कुस्तुमर को यह हमारी जो कालिया जा सकते भी कुछ दूना के का प्रिवार की सुरक्षा स्वायम अपने हाथों में है खबर मध्यप्रदेश अपने सभी दर्शक को सपील करता है कि मुँपर मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का जरूर पालन करें तभी हम कोरोना महामारी पर जीत हासिल कर पाएंगे खबर मध्यप्रदेश के लिए कालो पीपल से संदीब गहलोत की रिपोर्ट